पृथ्वी पर कुछ मुट्ठी भर प्रजातियाँ एक रहस्यमयी विशेषता साझा करती हैं, एक मासिक धर्म चक्र। हम उन प्रजातियों में से एक हैं। बंदर, वानर, चमगादड़, मनुष्य और संभवतः हाथी छछूंदर पृथ्वी पर एकमात्र मैमल्स हैं जिन्हें मासिक धर्म होता है। किसी भी जानवर की तुलना में हम में अधिक है, भले ही ये पोषक तत्वों की बर्बादी और शारीरिक असुविधा हो सकती है। तो इस असामान्य जैविक प्रक्रिया का क्या मतलब है? जवाब गर्भावस्था से शुरू होता है। इस प्रक्रिया के दौरान भ्रूण के लिए उपयुक्त वातावरण बनाने के लिए शरीर के संसाधनों का चतुराई से उपयोग किया जाता है, जिससे माँ को अपने बढ़ते बच्चे का पालन पोषण करने के लिए एक आंतरिक आश्रय मिलता है। इस संबंध में गर्भावस्था अद्भुत है, लेकिन ये केवल आधी कहानी है। दूसरे हिस्से से पता चलता है कि गर्भावस्था एक माँ और बच्चे में मतभेद पैदा करती है। सभी जीवित प्राणियों की तरह मानव शरीर अपने जीन प्रसार को बढ़ाने के लिए विकसित हुआ है। माँ के लिए इसका मतलब अपनी सभी संतानों को समान रूप से देने की कोशिश है। लेकिन एक माँ और उसके भ्रूण की जीन्स बिल्कुल समान नहीं होते हैं। भ्रूण को अपने पिता से भी जीन विरासत में मिलते हैं और वे जीन माँ से संसाधनों के अपने उचित हिस्से से अधिक प्राप्त करके अपने अस्तित्व को बढ़ावा दे सकते हैं। हितों का ये एवोल्यूशनरी टकराव एक महिला और उसके अजन्मे बच्चे को जैविक रस्साकशी में डाल देता है, जो गर्भ के अंदर चलता है। इस आंतरिक झगड़े में योगदान देने वाला एक कारक भ्रूण का अंग प्लेसेंटा है, जो माँ की रक्त आपूर्ति से जुड़ता है और बढ़ते समय भ्रूण को पोषण देता है। अधिकांश मैमल्स में प्लेसेंटा मातृ कोशिकाओं की एक बाधा के पीछे सीमित होती है। ये बाधा माँ को भ्रूण को पोषक तत्वों की आपूर्ति नियंत्रित करने देती है। लेकिन मनुष्यों और कुछ अन्य प्रजातियों में नाल वास्तव में सीधे माँ के रक्त प्रवाह तक पहुँचने के लिए उसके संचार प्रणाली में प्रवेश करती है। प्लेसेंटा के माध्यम से भ्रूण माँ की धमनियों को हार्मोन के साथ पंप करता है, जो उन्हें पोषक तत्वों से भरपूर रक्त का स्थायी प्रवाह के लिए खुला रखता है। इस तरह की अप्रतिबंधित पहुँच वाला भ्रूण माँ के रक्त शर्करा को बढ़ाने, उसकी धमनियों को फैलाने और उसके रक्तचाप को बढ़ाने के लिए हार्मोन का निर्माण कर सकता है। जरूरत पड़ने पर अधिकांश स्तनपायी माताएँ भ्रूण को बाहर निकाल सकती हैं या पुनः अवशोषित कर सकती हैं, लेकिन मनुष्यों में भ्रूण के रक्त आपूर्ति से जुड़ जाने पर उस संबंध को तोड़ने से ब्लीडिंग हो सकता है। यदि भ्रूण ठीक से विकसित नहीं हो या मौत हो जाए तो माँ की सेहत को खतरा हो जाता है। जैसे जैसे ये बढ़ता है, भ्रूण की संसाधनों की निरंतर आवश्यकता तीव्र थकान, उच्च ब्लड प्रेशर और डायबिटीज और प्री एक्लेम्पसिया जैसी स्थितियों का कारण बन सकती है। इन जोखिमों के कारण गर्भावस्था हमेशा एक बड़ा और कभी-कभी खतरनाक निवेश होता है। इसलिए शरीर को ये पता लगाने के लिए सावधानीपूर्वक जांचना चाहिए कि कौन भ्रूण चुनौती के लायक है। यहीं पर मासिक धर्म फिट बैठता है। गर्भावस्था की शुरुआत इम्प्लांटेशन नामक प्रक्रिया से होती है, जहाँ भ्रूण गर्भाशय के एंडोमेट्रियम में खुद को स्थापित कर लेता है। इस एंडोमेट्रियम ने विकसित होकर आरोपण को कठिन बना दिया ताकि केवल स्वस्थ भ्रूण ही जीवित रह सकें।
लेकिन ऐसा करने में इसने सबसे अधिक आक्रामक भ्रूणों का भी चयन किया, जिससे एक विकासवादी फीडबैक लूप तैयार हुआ। भ्रूण एक जटिल, उत्कृष्ट समयबद्ध हार्मोनल संवाद में संलग्न होता है, जो आरोपण की अनुमति देने के लिए एंडोमेट्रियम को बदल देता है। क्या होता है जब एक भ्रूण परीक्षण में असफल हो जाता है? ये अभी भी अटैच हो सकता है या आंशिक रूप से एंडोमेट्रियम के माध्यम से भी पहुँच सकता है। धीरे धीरे मरते हुए ये अपनी माँ को संक्रमण के प्रति संवेदनशील बना सकता है और हर समय ये हार्मोनल संकेत उत्सर्जित कर सकता है जो उसके ऊतकों को फाड़ देता है। शरीर हर संभावित जोखिम को दूर करके इस समस्या से बचता है। हर बार ओव्यूलेशन के परिणाम स्वरूप स्वस्थ गर्भावस्था नहीं होती है। गर्भाशय किसी भी अनिषेचित अंडे, बीमार, मरने वाले या मृत भ्रूण के साथ साथ अपने एंडोमेट्रियल अस्तर से छुटकारा पाता है। इस सुरक्षात्मक प्रक्रिया को मेंस्ट्रुएशन कहते हैं, जो मासिक धर्म की ओर ले जाती है। ये जैविक गुण भले ही अजीब हो, हमें मानव जाति की निरंतरता के मार्ग पर ले जाता है। अब जबकि आप जानते हैं कि पृथ्वी पर स्तनधारियों में मासिक धर्म कैसे होता है, तो आइए इस वीडियो के साथ विभिन्न प्रजातियों के जन्म के अविश्वसनीय तरीकों का पता लगाएँ और हमारे चैनल की सदस्यता लेना मत भूलें ताकि आपसे और कोई वीडियो छूट न जाए।